Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाएंगे अष्टमी नवमी पर बनने वाला विशेष काले चने का प्रसाद, जो कि बनाना बहुत ही आसान है। मैं इसे बहुत ही आसान तरीके से आपको बनाना बताऊंगी, जो कि फटाफट से बन जाएगा और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो आप इस प्रसाद को बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। तो आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम काले चने को अच्छे से धुलकर दो तीन बार साफ पानी से धुलकर इसे हम भिगा देंगे रात भर के लिए। तो इस तरीके से फूल जाएगा। ये बहुत ही अच्छा फूला है। मैं एक चने तोड़कर दिखा रही हूँ, ये देखिए, इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। तो इस प्रसाद को बनाने के लिए आप चार से पाँच घंटे या फिर ओवरनाइट के लिए चने को भिगा कर छोड़ देना है, तभी चना जो है अच्छे से फूलता है। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से भिगा कर ले लिया है। ये बहुत ही अच्छे से रेडी हो गया है बनाने के लिए। तो अब हम इसे पानी सहित ही डाल देंगे प्रेशर कुकर में, क्योंकि ये पानी साफ़ है। हमने अच्छे से चने को धुल लिया है और जो रात में हमने पानी रखा हुआ था उसे निकाल दिया है। ये साफ़ पानी है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो यहाँ पर हमने आधा चम्मच नमक डाल दिया है और इसके अलावा हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे। अब इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे हम गैस पर चढ़ा देंगे। और आप चाहें तो इसमें आधा चम्मच देसी घी डाल सकते हैं। और यहाँ पर हमने इसे गैस पर चढ़ा दिया है। अब इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर दो सीटी लगा लेंगे। तो यहाँ पर जब तक इसमें प्रेशर आ रहा है तब तक हम मसाले तैयार कर लेते हैं। तो मसाला तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर एक छोटा बाउल ले लिया है और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। यहाँ पर हमने दो चम्मच भरकर धनिया पाउडर ले लिया है और एक चम्मच हल्दी पाउडर है ये। और यहाँ पर एक चम्मच भरकर हमने काश्मीरी लाल मिर्च लिया है, ये तीखी वाली नहीं है। और यहाँ पर एक चम्मच भरकर हम डालेंगे अमचूर पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पर चना मसाला भी ले सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और सभी मसाले को इस तरह से मिला देंगे। मसाला अच्छे से मिल गया है। अब इसमें हम पानी डालकर इसका घोल तैयार करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे पहले हम, और इसके बाद थोड़ा सा और ज़्यादा पानी डालकर इसका अच्छे से घोल तैयार कर लेंगे इस तरह से मसाले का। ये देखिए मसाला अच्छे से तैयार हो गया है। इसके बाद यहाँ पर चेक कर लेंगे तो यहाँ पर एक सीटी आ गई है कुकर में।
और यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम लो नहीं रखा है, मीडियम टू हाई रखा है। और इसके बाद यहाँ पर दूसरी सीटी, तो बस दो ही सीटी हमें इसमें लगाना है। चना जो है कि दो सीटी में अच्छे से पक जाता है। यहाँ पर दो सीटी हो गई है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम ठंडा होने देंगे। प्रेशर जो है कि अपने आप ही निकलने देंगे। तो यहाँ पर इसका प्रेशर निकल चुका है। अब इसका ढक्कन हटाएंगे। ये देखिए, अब हम चने को चेक कर लेते हैं पका है कि नहीं। तो इस तरीके से हम एक चने को दबा कर देखेंगे। ये देखिए, चना टूट रहा है, यानी कि ये अच्छे से उबल गया है। यहाँ पर मैं एक चना और दबा कर दिखा रही हूँ। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से टूट रहा है। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और गैस पर एक बर्तन चढ़ाएंगे। तो यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम ऑन करके एक बर्तन रख दिया है। बर्तन के गर्म होते ही हम इसमें तेल डालेंगे और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें जीरा डाल देंगे। तो एक चम्मच हमने इसमें जीरा डाल दिया है। अब इसमें हम हींग डालेंगे और जीरा और हींग को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे इस तरह से। और इसके बाद हमने यहाँ पर तीन मिर्ची को चीरा लगा कर ले लिया है। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे मसाले जो हमने घोल तैयार करके रखा हुआ था। यहाँ पर हमने सारे मसाले डाल दिए हैं। थोड़ा सा कटोरी को धुलकर भी इसमें डाल देंगे जो इसमें मसाला लगा हुआ है। तो यहाँ पर हमने इसमें डाल दिया है। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। तो नमक हमने पहले भी डाला है, तो नमक को ध्यान से डालना होगा, कहीं ज़्यादा ना हो जाए, इसलिए नमक को अच्छे से याद रखना है कि हमने चने में भी डाला हुआ है। और मसाले को अच्छे से चलाने के बाद इसे कवर करके एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर हमने मीडियम फ्लेम पर इसे एक मिनट के लिए छोड़ दिया था मसाले को। एक मिनट बाद ढक्कन हटा के इसे अच्छे से भून लेंगे तेल छोड़ने तक। तो अब इसे हम खुला ही मसाले को भूनेंगे, इसे हम कवर नहीं करेंगे और खुला इसे तेल छोड़ने तक, मसाले को अच्छे पकने तक हम पका लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर मसाला जो है तेल छोड़ दिया है और बहुत ही अच्छे से पक गया है। ये बहुत ही जल्दी बनता है, इसको बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और मसाला जैसे ही पक जाएगा हम चने को इसमें डाल देंगे। हमने इसमें का पानी नहीं निकाला है, पानी सहित ही हमने इसमें डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला देंगे। और इसके बाद हम इसे कवर कर देंगे उबाल आने तक।
तो यहाँ पर चने में उबाला गया है। अब इसका ढक्कन हटा देंगे और इस तरह से इसे हम चलाएंगे। अब इसका पानी सूखने तक हमें पका लेना है। तो यहाँ पर इसका पानी जो है वो सूख गया है और हमारा यहाँ पर चना मसाला जो है अच्छे से पक चुका है। ये देखिए, इसमें हम थोड़ा सा अदरक डाल देंगे। इस तरह से हमने इसे कट कर लिया है अदरक को और इसमें हम मिला देंगे। इससे टेस्ट जो है अच्छा आता है। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसके बिना भी बना सकते हैं। आप अदरक को कद्दूकस करके तेल में भी डाल सकते थे जीरा के साथ। हमने यहाँ पर बाद में डाला है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है हमने और यहाँ पर चना मसाला बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही स्वादिष्ट बना है और इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है। तो आप इस तरह से अष्टमी नवमी को काले चने का प्रसाद बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और बहुत ही झटपट से बन जाता है। तो मैं इसे आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसका कलर जो है कि थोड़ा सा चेंज हो जाता है। मैं इसे एक प्लेट में आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। ये देखिए। और हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और आप इसके बाद हमसे कौन सी रेसिपी सीखना चाहते हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और मैं हर रोज़ नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ। तो हर रोज़ नई नई रेसिपी के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और आपका अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।